गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. तो आज हम डिस्कस करेंगे जीके का question number 57 and question number 58। दोनों क्वेश्चन जो वो census से रिलेटेड है, 2011 का जो जनगणना हुई थी उससे रिलेटेड है। तो 57 क्वेश्चन में हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश की लोएस्ट फीमेल लिटरेसी रेट, मतलब कि हिमाचल प्रदेश में सबसे कम महिलाएँ पढ़ी लिखी जो वो किस जिले में है उसकी हम बात करेंगे। पुरुष की बात करेंगे, सबकी हम बात करेंगे लिटरेसी रेट की, सभी जिलों की बात करेंगे, सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, सबसे कम कहाँ पर है। और इसी के साथ हम बात करेंगे भारत की भी साथ साथ में जो वो कंपेयर करते हुए चलेंगे ताकि आपको जो वो याद हो जाए। और भारत की जनगणना जनसंख्या की बात करेंगे, हिमाचल की जनसंख्या से कंपेयर करेंगे। और हम बात करेंगे कि सबसे पहले जो वो जनगणना कब हुई थी, कितने साल बाद जनगणना होती है, वो भी हम बात करेंगे। हिमाचल प्रदेश में सिख लोग जो वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, गुज्जर लोग कहाँ पर है सबसे ज़्यादा, वो भी हम बात करेंगे। और 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें जो है वो हिमाचल प्रदेश का स्थान कौन सा था वो भी हम बात करेंगे। तो चलिए बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाली है। सेकंड क्वेश्चन है which one of the following, which one of the most populous district of Himachal Pradesh, मतलब कि हिमाचल प्रदेश का सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो वो किस डिस्ट्रिक्ट की है वो भी हम बात करेंगे। So let's get start. Question number 57 है according to 2011 census which district of Himachal Pradesh has lowest female literacy rate. तो सबसे पहले बात करते हैं कि भारत की जो वो 2011 को में जो जनगणना हुई थी उसमें जो वो भारत की जनसंख्या कितनी थी, तो लगभग जो वो वन टू वन करोड़ थी। ठीक है, जैसे कि आपने सुना होगा मोदी जी बोलते हैं सवा सौ करोड़, सवा सौ करोड़ का मतलब है वन ट्वेंटी फाइव करोड़। ठीक है, मतलब कि इसके आसपास थी। ठीक है, ऐसे आप इसको याद रखिए। और हिमाचल प्रदेश की कितनी थी, हिमाचल प्रदेश की कितनी थी, तो लगभग आपको दो डेटा मिलते हैं, एक बुक वाला, एक जो थोड़ा सा इंटरनेट वाला जो वो थोड़ा सा कम होता है। ठीक है, तो इसमें आप ऐसे कंफ्यूज मत होइए, आप दोनों दोनों मैं आपको बता दूंगा। जैसे हिमाचल प्रदेश की जो भी जनसंख्या थी, ठीक है, 2011 के अनुसार, तो वो थी sixty eight fifty six and five zero nine. ठीक है, fifty sixty eight lakh fifty six thousand five hundred nine, ये थी बुक्स के अनुसार, बुक्स में ऐसा लिखा है। ठीक है, इंटरनेट में अगर देखेंगे तो इंटरनेट में आपको sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two मिलेगा। ठीक है, इन दोनों को आप याद रख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं भारत की जो सबसे पहले जो जनगणना हुई थी वो हुई थी 1872 में। तो इसको आप याद रखिए, 1872 में आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में सबसे पहली जनगणना कब हुई थी, 1872 में हुई थी। लेकिन कंटिन्यू कब से चली, देखिए हर 10 साल के बाद जो वो जनगणना होती है। 2011 में हुई है, ठीक है, 2021 में होगी, ठीक है, और फिर जो वो 2031 में होगी, ठीक है, वैसे 2001 में हुई है, ठीक है, तो वैसे ही 10-10 साल बाद जो वो जनगणना होती है। अगर हम बात करें एनिमल्स की तो वो 5 साल के बाद होती है। तो भारत की जो जनगणना हुई थी सबसे पहले 1872 में हुई थी, जब उसके बाद जो वो 1881 को हुई, ठीक है, 1881 को हुई, और उसके बाद जो वो 1891 को हुई, फिर जो वो ऐसे ऐसे 10-10 साल बाद जो वो चलती गई। ठीक है, याद रखिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताता हूँ। जैसे नाइनटीन इलेवन को जनगणना हुई थी, ठीक है, और 1921 को भी थी। इनके बीच में जो भी 10 साल थे, 10 साल के बाद होती है तो 10 साल है इनके बीच में, 10 ईयर का डिफरेंस है, ठीक है। इसको बोला जाता है महाविभाजक वर्ष, ठीक है। क्यों बोला जाता है महाविभाजक वर्ष? क्योंकि इस 10 साल में जो वो, वैसे तो देखिए आप जब जैसे जैसे जो वो साल बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे जो वो पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी, लेकिन ये जो ईयर थे 10 साल का, ये जो दशक था, ठीक है, ये जो दशक था इसमें जो वो पॉपुलेशन बढ़ने के बजाय घट गई। तो इसको आप याद रखते हैं 1911 से 1921 के बीच में जो वो जनसंख्या बढ़ने के बजाय जो वो घट गई थी। इसके भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, उनके बारे में हम फिर कभी डिस्कस करेंगे। और हम बात करते हैं जैसे हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा सिख सिख धर्म के लोग जो वो कहाँ पे है, तो ऊना आप याद रखिए, ऊना में सबसे ज़्यादा सिख हैं। अगर हम बौद्ध धर्म के बात, बौद्ध के बारे में बात करेंगे तो लाहौल स्पीति में सबसे ज़्यादा है। लाहौल स्पीति के बाद जो वो किन्नौर में है, ठीक है। मुस्लिम की बात करें तो चंबा में मिलेंगे आपको मुस्लिम, गुज्जर भी आपको चंबा में मिलेंगे, ठीक है। नहीं, गुज्जर नहीं मिलेंगे, गुज्जर भी वहाँ पे है, लेकिन गुज्जर सबसे ज़्यादा जो वो कहाँ पे मिलेंगे आपको, बिलासपुर में मिलेंगे। गुज्जर सबसे ज़्यादा जो वो बिलासपुर में मिलेंगे और गुज्जर दूसरे सबसे ज़्यादा जो वो चंबा मिलेंगे, मतलब सबसे ज़्यादा बिलासपुर में है, उसके बाद जो वो चंबा में है, ठीक है। अगर हम बात करें कि भारत की जो जनसंख्या थी, ठीक है, भारत की जो जनसंख्या थी 121 करोड़ जितनी भी थी, ठीक है, तो वो जो वो उसका कितने परसेंट जो वो हिमाचल की जनसंख्या है, मतलब कि पूरे भारत की जनसंख्या से अगर कंपेयर करूँ मैं हिमाचल की जनसंख्या तो भारत के का कितने, भारत की जनसंख्या का कितने परसेंट जो वो हिमाचल की जनसंख्या है, तो 68 लाख के आसपास है, तो ये बनता है 0.57 परसेंट। तो इसकी आप याद रखिए भारत की जनसंख्या का इतना परसेंट है, ठीक है। हिमाचल की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का 0.5 परसेंट ही है सिर्फ, ठीक है। अगर हम स्टेट वाइज देखें तो हिमाचल जो वो इक्कीसवां राज्य है, ठीक है। अगर हम स्टेट वाइज देखें तो हिमाचल जो वो जनसंख्या की दृष्टि से इक्कीसवां राज्य है। अगर हम उसमें यूटीज़ भी काउंट करें, यूटीज़ का मतलब है केंद्र शासित प्रदेश भी काउंट कर दें, तो वो जो है वो क्या बन जाता है, वो बाईसवां बन जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक यूटीज़ की जनसंख्या जो वो हमारे से ज़्यादा है, तो कौन सा है आप मुझे बताइए। चलिए मैं बता देता हूँ, दिल्ली की जनसंख्या जो वो हिमाचल से ज़्यादा है, तो इसलिए अगर यूटीज़ भी पूछा जाए तो बाईसवां राज्य बन जाता है। <clears throat> अब बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो वो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस डिस्ट्रिक्ट में है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो वो किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो याद रखिए कांगड़ा में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है। मैक्सिमम पॉपुलेशन जो वो कहाँ पे है, कांगड़ा में है। तो कांगड़ा में कितनी है इतना आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ इतना याद रख सकते हैं कि कितना परसेंट है हिमाचल की जनसंख्या का कितना परसेंट वहाँ पे है, तो 21 परसेंट के आसपास, 21.98 परसेंट जो आप याद रख सकते हैं, 21 आप याद रखिए 21 परसेंट जो वो कांगड़ा में ही मिलेंगे आपको। दूसरा मंडी है, मंडी में मिलेंगे 14 परसेंट और सबसे छोटा सबसे कम मिलेंगे आपको लाहौल स्पीति में, उसके बाद किन्नौर में, ठीक है, लाहौल स्पीति में, उसके बाद किन्नौर में। इनकी जनसंख्या लगभग जो वो लाहौल स्पीति की जनसंख्या बहुत कम है, शायद 2011 की बात कर रहा हूँ, अभी तो थोड़े से बढ़ गए होंगे, तो thirty one thousand five hundred twenty eight, ठीक है, इसके आसपास थे, जीरो पॉइंट फोर परसेंट हिमाचल की जनसंख्या का बिल्कुल जीरो पॉइंट फोर परसेंट। अगर हम ऐसे बात करें कि सबसे ज़्यादा किसकी है, तो सबसे ज़्यादा जो वो कांगड़ा की है। <clears throat> Kangra के बाद मंडी आ गया, मंडी के बाद शिमला आ जाता है, और शिमला के बाद सोलन आ जाता है, सोलन के बाद सिरमौर आ जाता है, और सिरमौर के बाद ऊना आ जाता है, ऊना के बाद चंबा, चंबा के बाद हमीरपुर आ जाता है, और हमीरपुर के बाद आता है कुल्लू, और कुल्लू के बाद आता है बिलासपुर, बिलासपुर और फिर आता है किन्नौर, और फिर आता है लाहौल स्पीति। ठीक है, देखिए सबसे लास्ट सबसे कम पॉपुलेशन लाहौल स्पीति, सबसे ज़्यादा जो वो कांगड़ा, कांगड़ा, मंडी, सोलन, सिरमौर, ऊना, चंबा, हमीरपुर, कुल्लू, बिलासपुर, किन्नौर। ठीक है, आप ऐसे जो वो इस सीक्वेंस में आप ऐसे जो वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में जो वो आप इसको लिख सकते हैं, इसको आप याद रख सकते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं। अच्छा, हमारा जो सेकंड क्वेश्चन था तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर हमने निकाल लिया। सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कांगड़ा। ठीक है, which one of the most populous district in Himachal Pradesh, तो कांगड़ा की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो इसका आंसर हो जाएगा कांगड़ा। ठीक है, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। उससे पहले हम डिस्कस करेंगे कि सबसे ज़्यादा जो वो शेड्यूल कास्ट वाले लोग कहाँ पर है। ठीक है, तो अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया में जो सबसे ज़्यादा आपको यूपी में मिलेंगे, सबसे ज़्यादा यूपी में मिलेंगे। लेकिन अगर जनसंख्या परसेंटेज की दृष्टि से देखा जाए, मतलब कि किस राज्य में जो वो सबसे ज़्यादा, मतलब कि उस राज्य से कंपेयर करते हुए चलेंगे तो पंजाब में जो वो सबसे ज़्यादा परसेंटेज में जो वो शेड्यूल कास्ट के लोग रहते हैं, एससी के लोग रहते हैं। अगर हम बात करें एसटी की, तो एसटी जो वो सबसे ज़्यादा, अगर हिमाचल की बात करें तो चंबा में सबसे ज़्यादा एसटी आपको मिलेंगे। अब बात करते हैं लिंगानुपात की। लिंगानुपात का मतलब होता है सेक्स रेशो। सेक्स रेशो का मतलब होता है कि एक हज़ार पुरुष हैं, ठीक है, एक हज़ार जो वो आ, मेल है तो उनमें जो वो कितनी फीमेल है, मतलब एक हज़ार पुरुष के पीछे जो वो कितनी फीमेल हमारे पास है। ठीक है, तो कितनी फीमेल है, तो अगर हम ये भी जो वो दो डेटा दिए गए हैं हमारे पास, एक बुक्स का एक इंटरनेट में अलग मिलता है। ठीक है, तो बुक्स में मिलता है सेवन नाइन सेवन टू, ठीक है, सॉरी बुक्स में नहीं, इंटरनेट में मिलता है नाइन सेवेंटी टू और बुक्स में हमें मिलेगा नाइन सेवेंटी फोर। ठीक है, बुक्स का हमेशा ही थोड़ा सा ज़्यादा होगा, इंटरनेट में थोड़ा सा कम होगा। ठीक है, आप इन दोनों को याद रखें, लेकिन अगर आपको एमसीक्यू पूछा जाए तो आपको कोई एक ही मिलेगा, क्योंकि सबको पता है कि दो ही डेटा है इसके, तो आपको एक ही ऑप्शन मिलेगा, नाइन सेवेंटी फोर मिलेगा या तो नाइन सेवेंटी टू मिलेगा। मतलब कि एक हज़ार पुरुष में जो वो नाइन सेवेंटी टू ही महिलाएं आपको मिलेगी। ठीक है, मतलब कि अगर आ, मतलब कि एक पुरुष की जो वो एक महिला के साथ शादी की जाए तो नाइन सेवेंटी टू है मान लो। ठीक है, तो कितने nine seventy two, one thousand nine seventy two minus कर दो, ठीक है, कितने बच गए, तो यहाँ पे बच जाते हैं ट्वेंटी एट के आसपास जो वो बच जाता है। ट्वेंटी एट मतलब कि ट्वेंटी एट जो वो कुंवारे ही रह जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए जो वो मैं सेक्स रेशो का जो वो लगभग इक्वल रहना जो वो बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि बुक्स में जो कितनी थी, नाइन सेवेंटी फोर और नाइन सेवेंटी टू, सबसे ज़्यादा किस में है, सबसे ज़्यादा हिमाचल में किस ज़िले में जो वो लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है, मतलब कि पुरुषों से ज़्यादा महिलाएं वहाँ पर है। ठीक है, तो वो है हमारा हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट। <clears throat> Hamirpur में जो वो कितनी है, लगभग।
लगभग नहीं वन थाउज़ेंड नाइन्टी सिक्स जो वो महिलाएँ हैं, मतलब ये एक हज़ार पुरुष है, वहाँ पे जो वो नाइन्टी सिक्स महिलाएँ ज़्यादा मिल रही है, ठीक है। और कांगड़ा में उसके बाद है, कांगड़ा में जो वो वन थाउजेंड थर्टीन, कांगड़ा में लगभग जो वो बराबर ही आप रख सकते हो, लेकिन थर्टीन जो वो ज़्यादा है। और अगर हम आ, इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो वो केरला की, केरला का लिंग अनुपात सबसे ज़्यादा है। केरला में जो वो एक हज़ार एटी फोर, ठीक है, वन थाउजेंड एटी फोर जो वो मिलेगी। मतलब कि अगर देखा जाए तो हमीरपुर, हमारे पूरे भारत में जो वो हमीरपुर एक ऐसा जिला है, ठीक है, हमीरपुर एक ऐसा जिला है जिसमें जो वो सेक्स रेशो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अब बात करते हैं किन्नौर सबसे कम, ठीक है, सबसे कम सेक्स रेशो जो वो किसकी है तो किन्नौर की है, लगभग एट वन एट ही वहाँ पे महिलाएँ आपको मिलेगी। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में हरियाणा की जो वो सबसे कम सेक्स रेशो है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं लास्ट में, जो कि जहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। अब बात करते हैं लिटरेसी रेट की, साक्षरता दर की। तो सबसे पहले बात करते हैं टोटल लिटरेसी रेट, कुल साक्षरता दर की। हिमाचल प्रदेश में कुल जो वो कितने साक्षर लोग हैं, परसेंटेज में बताएंगे, मतलब कि सौ में से इतने लोग जो वो साक्षर हैं। तो सौ में से एटी थ्री, मतलब कि एटी थ्री परसेंट पूरा लिखना है तो eighty three seven eight, eighty three point seven eight percent जो वो लगभग पढ़े लिखे हैं। इसका मतलब हुआ सौ में से जो वो एटी थ्री लोग ही पढ़े लिखे हैं, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। अगर हम बात करें इंटरनेट की तो इंटरनेट में थोड़ा सा कम मिलेगा आपको, एटी टू मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर हम पुरुष की बात करें तो पुरुष जो वो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ninety percent, ninety point eighty three percent. अगर महिलाएं की बात करें तो सेवेंटी सिक्स या सेवेंटी फाइव आपको मिलेगा। अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो वो किसकी है, हमीरपुर की है। तो हमीरपुर की कितनी है, देखिए हमीरपुर जो वो हमारा एक ऐसा जिला है जहाँ पे लिंगानुपात भी ज़्यादा है और सेक्स रेशो भी, सॉरी सेक्स रेशो लिंगानुपात एक ही बात है, सेक्स रेशो भी और ज़्यादा है और लिटरेसी रेट मतलब कि वहाँ पे पढ़े लिखे लोग भी ज़्यादा हैं, पढ़े लिखे लोग भी ज़्यादा हैं। तो हमीरपुर में कितनी है लगभग, हमीरपुर में है एटी नाइन परसेंट। और अगर पुरुष की बात करें तो वो वो नाइन्टी फाइव परसेंट हो जाता है, नाइन्टी फाइव परसेंट पुरुष जो वो वहाँ पे पढ़े लिखे हैं, ठीक है, मतलब कि सॉरी सौ में से नाइन्टी फाइव परसेंट जो पढ़े लिखे हैं। अगर हम सबसे कम भी कम की बात करें तो चंबा जो वो सबसे कम लिटरेसी रेट वाला है, ठीक है, लगभग यहाँ पे मिलेंगे सेवेंटी टू परसेंट ही पढ़े लिखे आपको मिलेंगे। पुरुष आपको जो वो एटी थ्री मिलेंगे, महिलाएं जो वो सिक्सटी थ्री। तो महिलाएं सबसे कम पढ़ी लिखी कहाँ पे है, चंबा में है, बिल्कुल सिक्सटी टू ही, मतलब कि सौ में से सिक्सटी टू ही महिलाएं जो वो पढ़ी लिखी है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा चंबा, चंबा में सबसे कम पढ़ी लिखी महिलाएं हैं। ओके, आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you and have a nice day.